Hello friends, welcome back. हम लोग Spardha के वार्षिकांक से current affairs कर रहे थे, जिसमें हमने बताया था कि bihar current affairs हम लोग कर चुके हैं। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय में हम लोग ने शुरू किया था। तो पिछले वीडियो में, मतलब कल के वीडियो में हम लोगों ने इसमें चर्चाएं कुछ की थी और बाकी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने कहा था कि नेक्स्ट डे, मतलब कि आज यानी कि संडे को बाकी चीज़ों को हम लोग करेंगे। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा और फ़ायदा भी पहुंच रहा होगा। तो चलिए इसी कड़ी में आगे की चीज़ों को देखते हैं। जो नेशनल, जो हम लोग current affairs कर रहे थे उसमें आगे क्या सब है उसको देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और जो लोग नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिए। हम लोग को थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है, इंकरेजमेंट मिल जाता है। हम लोग भी मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के साथ ताकि आप लोग अच्छा करें, तो हम लोग भी थोड़ा सा सपोर्ट की ज़रूरत होती है, तो इसलिए थोड़ा सा प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। सड़क दुर्घटना में हर घंटे अठारह लोगों की जान गई। ये एनसीआरबी का रिपोर्ट के मुताबिक पिछले वर्ष 2021 में भारत में दुर्घटनाओं में 1.55 लाख लोग अधिक लोगों की जान चली गई। देश में पिछले कुछ पिछले वर्ष कुछ 4.03 लाख सड़क हादसे हुए, जिसमें 3.71 लाख लोग घायल हुए। ये ये इसका नेशनल क्राइम रिपोर्ट ब्यूरो का जो रिपोर्ट आता है, एनुअल रिपोर्ट, इसके अनुसार है ये। इसमें बहुत बड़ी बात है क्वेश्चन का नहीं, हालांकि कहीं ना कहीं ये इसमें दिखता है कि रोड सेफ्टी कितना इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम लोग को भी सड़क पे जो चलना चाहिए तो संभल के चलना चाहिए और लोगों को भी इंकरेज करना चाहिए कि भाई जो भी सेफ्टी मेजर्स है उसका फॉलो करें, पालन करें। देश के हर घंटे अठारह लोग आत्महत्या <coughs> कर रहे हैं, ऐसा इसी रिपोर्ट के हिसाब से है। Accidental death and suicide in India 2021 के रिपोर्ट के अनुसार देश में 2021 में जो मामले आए थे वो 1.64 लाख आत्महत्या के थे, जिसमें औसतन चार से पचास लोग प्रतिदिन यानी अठारह लोग की मौत हर घंटे आत्महत्या के कारण हुई है। इस तरह का सवाल मेरे ख्याल से बनना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी एक आइडिया रहता है तो एक अवेयरनेस भी है इस तरह का सामाजिक। चूँकि आत्महत्या करना किसी के लिए भी, चाहे वो किसी भी सर्कमस्टांसेस में कर रहा है, गलत है। सिचुएशन से भागना है, मुझे लगता है कि ऐसा कोई सिचुएशन भगवान न करे किसी के सामने आए कि वो आदमी इतना डिस्परेट हो जाए कि उस लेवल तक पहुंच जाए। लेकिन अगर ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में आता है भी है तो आत्महत्या सॉल्यूशन नहीं है, वो भागना है, कायरता है। मेरे हिसाब से आदमी को सिचुएशन से लड़ना चाहिए। नवजात की मृत्यु पर साठ दिनों का मातृत्व अवकाश। केंद्र सरकार ने महिला कर्मचारियों के प्रसव के तुरंत बाद अगर शिशु जो बच्चा पैदा हुआ और उसकी मृत्यु हो जाती है तो मातृत्व अवकाश साठ दिन दिया जाएगा, ऐसा भारत सरकार का आ, महिला कर्मियों के लिए ऐसा प्रस्ताव दिया जाएगा। अच्छा, कार्मिक एवं प्रशासनिक विभाग ने 2 सितंबर 2022 को इस संबंध में आदेश जारी किया है। इसमें कहा गया है कि मां को पहुंचने वाली भावनात्मक चोट को ध्यान में रखते हुए फैसला लिया गया है, क्योंकि ऐसी घटनाओं का मां के जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। <coughs> सॉरी, तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है कि अगर नवजात शिशु का देहांत हो जाता है तो जन्म के तुरंत बाद तो माँ माँ को मिलेगा। हालांकि इस अवकाश की जरूरत किसी भी माँ को नहीं पड़े, ऐसी भगवान से हमारी प्रार्थना है, लेकिन इस तरह का प्रोविजन सरकार करके रखती है। कृषि के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन, तेज हुई अर्थव्यवस्था की रफ्तार। ये कृषि का रफ्तार सिर्फ स्पीड जो है ये है पहली तिमाही यानी कि अप्रैल से जून 2022 की बात कर रहा है, इसमें 13.5% रही। पिछले चार तिमाही में यह सबसे अधिक है। इस वृद्धि के साथ भारत दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ती हुई बढ़ बढ़ती बड़ी अर्थव्यवस्था बना हुआ है। तो ये ध्यान में रखने वाला आर्टिकल ये एक कंटेंट है। अब स्कूलों में भी वर्चुअल लैब की होगी पढ़ाई, वर्चुअल लैब से होगी पढ़ाई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के सिफारिशों के तहत अब स्कूलों में भी वर्चुअल लैब से पढ़ाई होगी। इसके लिए केंद्र सरकार ने 750 स्कूलों में विज्ञान और गणित के विषय से संबंधित वर्चुअल लैब और 75 कौशल ई लैब स्थापित करेगी। तो कितना करेगी? 750 स्कूलों में वर्चुअल लैब स्थापित करेगी जो विज्ञान और गणित विषयों से संबंधित होगी <coughs> और पचहत्तर सॉरी पचहत्तर कौशल ई लैब की स्थापना की जाएगी। इसमें तर्कसंगत सोच की क्षमता का विकसित करने पे और रचनात्मक रचनात्मकता पे ध्यान दिया जाएगा इसमें। नेक्स्ट है मदद पोर्टल। साढ़े सात साल में विदेशों में रह रहे भारतीयों से मिली अस्सी हजार शिकायतें। ये मदद पोर्टल विदेश में रह रहे लोगों के शिकायत के निवारण से संबंधित है। विदेश मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है, इसकी स्थापना की गई है और इसमें इतना शिकायत में से पचहत्तर हजार का निवारण भी किया जा चुका है। तो मदद पोर्टल पोर्टल से जो विदेश में लोग रह रहे हैं, जो स्टूडेंट रह रहे हैं, उनको बहुत मदद मिलने वाली है। तो इसमें मदद पोर्टल कौन सा विभाग लॉन्च किया है, तो ये कौन सा मंत्रालय लॉन्च किया है या विभाग लॉन्च किया है, तो ये विदेश मंत्रालय लॉन्च किया है, ये ध्यान देने देंगे, विदेश मंत्रालय लॉन्च किया है। उसके बाद बेनामी संपत्ति के लिए तीन वर्ष के सजा का कानून जो है वो रद्द हो गया। बेमानी बेनामी लेन देन निषेध अधिनियम के एक प्रावधान को रद्द किया, जिसमें बेनामी लेन देन में संलिप्त लोगों के लिए अधिकतम तीन वर्ष तक की कारावास का या जुर्माना या दोनों की सजा की बात अदालत के ने प्रावधान के रूप में स्पष्ट प्रावधान को स्पष्ट रूप से मना होने के मनमाना होने के आधार पर असंवैधानिक करार दे दिया। तो इसको असंवैधानिक करार देते हुए इसको रद्द कर दिया गया है, इस तरह का प्रोविजन रद्द हो गया है। नेक्स्ट है आपका हाँ, उत्तराखंड में बनेगी देश की पहली वाणिज्यिक वैधशाला, सॉरी वाणिज्यिक वैधशाला। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे कहाँ बन रहा है वाणिज्यिक वैधशाला, अंतरिक्ष से संबंधित ये चीज़ है, याद रखेंगे, उत्तराखंड में बनेगी। उसके बाद सरकार ने राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल को लॉन्च किया है ताकि सारे पुरस्कार में ट्रांसपेरेंसी हो। और राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल विभिन्न केंद्रीय मंत्रालयों, विभागों एवं एजेंसियों के सभी पुरस्कारों को एक मंच पर लाने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल विकसित किया गया है। इसमें इन पुरस्कारों की पारदर्शिता और जन भागीदारी के में बढ़ोतरी सुनिश्चित होगी। केंद्रीय गृह मंत्रालय के अनुसार राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल प्रत्येक नागरिक संगठन को भारत सरकार द्वारा स्थापित विभिन्न पुरस्कारों के लिए व्यक्ति एवं संगठनों को नामित करने की सुविधा प्रदान करेगा। तो ये इंफॉर्मेटिव है, इसमें बहुत सारा सवाल नहीं बनता है, लेकिन फिर भी एक जानकारी रहनी चाहिए कि अब ये अवार्ड का जो आ, है वो नेशनल अवार्ड, नेशनल लेवल का जो भी अवार्ड्स है उनके लिए एक पोर्टल होगा जिसमें लोग नॉमिनेशन कर सकता है। उसके बाद जो तेईस एम्स है इंडिया में, टोटल तेईस एम्स है, All India Institute of Medical Sciences, उसका वहाँ के लोकल नायकों के नाम पे नाम रखा जाएगा। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने इस बाबत सुझाव मांगे हैं, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है। <clears throat> उसके बाद बड़े बांध बनाने वाले के मामले में भारत तीसरे नंबर पर। International Commission on Large Dam, International Commission on Large Dam का रिपोर्ट के अनुसार बड़े बांध बनाने के मामले में भारत दुनिया में तीसरे नंबर पर है। भारत में बड़े बांधों की संख्या कितनी है? भारत में बड़े बांधों की संख्या कितनी है पूछ देगा बीपीएससी में, हवा हो जाएंगे हम लोग, इसलिए याद रखिएगा चौवालीस सौ सात है। वहीं तेईस हजार आठ सौ इकतालीस बांधों के साथ इस सूची में चीन शीर्ष पर है, ठीक है, चीन इसमें शीर्ष पर है तेईस हजार आठ सौ इकतालीस, हम लोग मात्र चौवालीस, सोचिए कितना गुना का डिफरेंस है, लगभग छः गुना का डिफरेंस है। जबकि नौ हजार दो सौ तिरसठ बांधों के साथ अमेरिका जो है दूसरे स्थान पे है। तो चीन पहले स्थान पे, अमेरिका दूसरे और इंडिया तीसरे स्थान पे है। याद रखने वाली बात है। भारत को प्राचीन कृतियां लौटाएगा स्कॉटलैंड। भारत को प्राचीन कृतियां लौटाएगा। भारत में से चोरी हुए सात दुर्लभ कलाकृतियों को स्कॉटलैंड का ग्लासगो संग्रहालय जल्द भारत को सौंपेगा। उन्नीस अगस्त दो हज़ार बाईस को ग्लासगो संग्रहालय ने भारत सरकार के साथ इस इन कलाकृतियों को भारत वापस भेजने के एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। तो कौन सा देश लौटाएगा? स्कॉटलैंड।
स्कॉटलैंड लौटाने का बात कहा है। तो कहाँ से सात दुर्लभ कृतियाँ लौट कर आने वाली हैं भारत में? तो स्कॉटलैंड में। और वो सात दुर्लभ कृतियाँ कहाँ रखी हुई हैं? तो ग्लासगो के संग्रहालय में रखी हुई हैं, ग्लासगो म्यूजियम में रखी हुई हैं। उसके बाद पिच ब्लैक में हिस्सा लेने वाले लेने पहुंची भारतीय वायुसेना। पिच ब्लैक भारतीय वायुसेना ऑस्ट्रेलिया में होने वाले द्विवार्षिक वायुसैनिक अभ्यास पिच ब्लैक, तो पूछेगा what is pitch black, pitch black क्या है? तो द्विवार्षिक वायुसेना वायुसैनिक अभ्यास है, यानी कि एयरफोर्स का एक्सरसाइज है, बाइनियल एयरफोर्स एक्सरसाइज है। ऑस्ट्रेलिया में होने वाला है और उसमें भारतीय वायुसेना हिस्सा लेने के लिए पहुंच गई। हिस्सा लेने के लिए अपने सुखोई लड़ाकू विमानों के साथ डर्बिन पहुंची। रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स की ओर से आयोजित 16 देशों के इस वायुसेना अभ्यास में तो अच्छा, अब तो इस वायुसेना पिच ब्लैक 2022 जो है ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है, इसमें कितने कंट्री भाग ले रहे हैं? 16, और उसमें इंडिया भी है, उसमें मलेशिया है, इंडोनेशिया, फिलीपींस, दक्षिण Korea, Australia, Bharat, America, Germany, Britain, France, German, Japan और जापान की सेनाएं, वायु सेनाएं भाग ले रही है। इंपॉर्टेंट सवाल बनेगा, याद रखिएगा पिच ब्लैक क्या होता है, एक सवाल पूछ सकता है। भारत के पास दुनिया की चौथी सबसे ताकतवर सेना है, ठीक है, तो पहली, दूसरी और तीसरी किसके पास है? ग्लोबल फायर पावर ने इस वर्ष दुनिया के ताकतवर सेनाओं की लिस्ट जारी की है। इस सूची में 142 देशों को शामिल किया गया है। तो कितने देशों को किसने लिस्ट जारी किया है? ग्लोबल फायर पावर ने 142 देशों का लिस्ट जारी किया है। इसमें भारत किस स्थान पे है? चौथे स्थान पे है सबसे ताकतवर सेना के हिसाब से। ग्लोबल फायर पावर की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका सेना, अमेरिकी सेना दुनिया की सबसे ताकतवर सेना है, जबकि रूस को दूसरे स्थान पर और चीन को तीसरे स्थान पर रखा गया है। ठीक है, वही पड़ोसी देश पाकिस्तान को इस लिस्ट में नौवें स्थान पर रखा गया है। तीसरे स्थान पर चीन है, दूसरे स्थान पर रशिया है और फर्स्ट पे अमेरिका है। Fire power report, global fire power report के अनुसार कि सबसे ताकतवर सेना किसके पास है, इसमें 142 कंट्रीज का लिस्ट जारी किया गया है। इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ से भी बन सकता है, याद रखेंगे। तेलंगाना ने सामूहिक राष्ट्रगान का रिकॉर्ड, तेलंगाना में सामूहिक राष्ट्रगान का रिकॉर्ड 75वीं सालगिरह के मौके पर राष्ट्रगान के सामूहिक गायन के लिए पूरा तेलंगाना 16 अगस्त 2022 को अंठावन सेकंड के लिए जैसे ठहर सा गया। राज्य के महत्वपूर्ण स्थानों पर सुबह साढ़े ग्यारह बजे यातायात रोक दिया गया और जनगण मन का गायन हुआ। गायन स्थल बोलो स्वतंत्र भारत की जय के नारे से गूंज उठा। मतलब कि ये हुआ तेलंगाना में, ठीक है। और अंठावन सेकंड के लिए कंप्लीट शहर को रोक दिया गया। एक बड़ा बात है कि किसी राष्ट्र, अ, मतलब किसी समय किसी पार्टिकुलर स्टेट में राष्ट्रगान के लिए इस तरह का स्टेप लिया गया, ठीक है। तो ये एक, अ, जानकारी के लिए, हालांकि सवाल तो नहीं बनना चाहिए मेरे ख्याल से, जानकारी के लिए पता होना चाहिए। पंजाब में पूर्व विधायकों को एक कार्यकाल की ही पेंशन। पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने एक विधायक एक पेंशन योजना की मंजूरी दे दी है। पंजाब राज्य विधानसभा सदस्य पेंशन एवं चिकित्सा सुविधा नियम संशोधन विधेयक 2022 को लागू होने के बाद अब प्रत्येक पूर्व विधायक को प्रति माह साठ हजार रुपये पेंशन मिलेगी। साथ ही महंगाई भत्ते का भुगतान किया जाएगा, चाहे कोई व्यक्ति कितनी बार भी विधायक क्यों न रहा हो। तो एक बार विधायक हैं, चाहे दस बार विधायक बने हैं, पेंशन एक ही मिलना है। अच्छा, बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी, पॉलिटिकल न्यूज है, लेकिन फिर भी जान लीजिए एनडीए से अलग होके जदयू और आरजेडी के साथ मिलकर सरकार बनाई गई है, जो सबको पता है। इसमें सवाल जो मेरे ख्याल से कोई पूछेगा नहीं, लेकिन फिर भी जानकारी रहनी चाहिए। पंद्रहवें राष्ट्रपति का चयन द्रौपदी मुर्मू का किया गया, जो पहली ट्राइबल वुमेन प्रेसिडेंट हैं ऑफ इंडिया की। ठीक है, प्राचीन परंपरा और आधुनिक राष्ट्र की आकांक्षाओं को पूरा करने के संकल्प के साथ द्रौपदी मुर्मू ने 25 जुलाई 2022 को देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। संसद के केंद्रीय कक्ष में आयोजित समारोह में देश के प्रधान न्यायाधीश एन वी रमना ने उन्हें पद पर गोपनीयता की शपथ दिलाई। अगर ये सवाल पूछता है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को शपथ की कौन दिलाता है, तो हम लोग को लगता है कि ये पॉलिटी का क्वेश्चन है, लेकिन इस समय अगर ये सवाल पूछेगा तो ये पॉलिटी का तो है ही, लेकिन यही सवाल क्यों पूछा गया? तो ये इसलिए पूछा गया क्योंकि हमारे प्रेसिडेंट का इस साल सिलेक्शन हुआ है। ठीक है, तो उसमें क्या है कि उसको जो दिलाते हैं उस समय chief justice of India CJI, उसमें एन वी रमना जी थे, उन्होंने उन्होंने शपथ दिलाई थी। ठीक है, तो ये हो गया पहली आदिवासी महिला हैं। ठीक है, उसके बाद नवीन नवीकरणीय ऊर्जा के उपयोग में कर्नाटक सब सबसे आगे। नवीकरणीय मतलब रिन्यूएबल एनर्जी के ऊर्जा के उपयोग में कर्नाटक सबसे आगे है, ऐसा रिपोर्ट के मुताबिक है। नवीकरणीय ऊर्जा के उपयोग में देश भर में सबसे आगे कर्नाटक है। यह उपयोग सबसे आगे कर्नाटक है। यहाँ उपयोग की जा रही बिजली में इकतालीस पॉइंट तीस प्रतिशत नवीन, बताइए कि जितना बिजली कर्नाटक खर्च करता है उसका 41.3% जो है वो कहाँ से करता है? वो तो रिन्यूएबल रिसोर्स से करता है। दूसरे स्थान पर आंध्र प्रदेश, तीसरे पर अरुणाचल प्रदेश, चौथे पर राजस्थान, ग्यारहवें नंबर पर झारखंड है। ठीक है, इसमें हमारे स्टेट का नाम भी नहीं है कि हम लोग अभी नवीनकरण एनर्जी के बारे में कुछ सोच भी नहीं पा रहे हैं। चलिए <clears throat> नेक्स्ट चलते हैं। नौसेना की पांच महिला अफसरों ने अरब सागर में रचा इतिहास। तो भारतीय नौसेना के पोरबंदर स्थित नेवल एयर इनक्लेव में I N S three one four के पांच महिला अधिकारियों के ने उत्तरी अरब सागर में डोर्नियर टू टू एट विमान पर सवार होकर पहली पहला सर्व महिला समुद्री टोही और निगरानी अभियान पूरा करके इतिहास रच दिया। विमान के कप्तान mission commander lieutenant commander Anchal Sharma थी। इनके साथ सहयोगी पायलट के रूप में लेफ्टिनेंट शिवांगी और लेफ्टिनेंट अपूर्वा गीते थी। तो ये नाम पूछ सकता है, याद रखिएगा। उसके बाद आ जाइए, भारत के पांच और स्थल रामसर सूची में शामिल हो गए। ये जुलाई का न्यूज है, अगस्त में अगर आप जाएंगे तो ये हो जाता है आपका पचहत्तर एक्चुअली हो जाता है। इसमें जो चौवन दिया हुआ है, संख्या बढ़ के चौवन हो गई, ये पचहत्तर हो गया। पचहत्तरवें अमृतकाल में ये पचहत्तर हो गया है टोटल रामसार सूची में शामिल। रामसार सूची में शामिल वो वो चीज़ें होती है, वेटलैंड से संबंधित कन्वेंशन था जो रामसार में किया गया था, ठीक है, 1971 में, और उसको रामसार कन्वेंशन भी बोलते हैं। तो रामसार में दुनिया के जो वेटलैंड है, जो जिनका प्रोटेक्शन है, जिनका संरक्षण है, जिनका सस्टेनेबल यूटिलाइजेशन किया जा सके, तो उस लिस्ट में उनको शामिल किया जा सक किया जाता है। तो ये रामसार एक जगह का नाम है, वो जगह ईरान में पड़ता है और इसीलिए आ, उसको रामसार कन्वेंशन, वो एग्रीमेंट जो वेटलैंड एग्रीमेंट जो साइन हुआ था वो रामसार में साइन हुआ था, जो ईरान का एक एक सिटी है, तो इसलिए और उसको रामसार कन्वेंशन भी कहा जाता है। इसमें नाम सब दिया हुआ है, तमिलनाडु के तीन हैं और मिजोरम के, मध्य प्रदेश के एक एक स्थान शामिल है, ठीक है। तो ये हो गया आगे की बात। आगे हम लोग जब थोड़ा डिटेलिंग में जाएंगे ना पीटी के बाद, तो हम लोग <coughs> इंटरनेशनल कन्वेंशन और ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जब पढ़ाई करेंगे तो उसमें और डिटेल में पढ़ेंगे, वो क्यों आया है, उसका मोटो क्या था, अभी क्या स्थिति है, वर्ल्ड में कितने कंट्री उसके मेंबर हैं, ये सारा कुछ। देश में इस वर्ष अब तक चौहत्तर बाघों की मौत हो गई, ये न्यूज नहीं बनेगा। पिछले पाँच वर्षों में बदल गई इन शहरों के और नगरों के नाम। तो इस पाँच वर्षों में सात नगर शहरों के नाम बदलने की मंजूरी दी गई। इसमें आंध्र प्रदेश का राजमुंदरी अब राजेंद्र महेंद्रवम, मध्य प्रदेश का बीरसिंह पुलपाली अब माँ बीरा शनिधाम, होशंगाबाद का अब नर्मदापुरम, बाबई अब माखन नगर, पंजाब में हरगोबिंदपुर अब श्री हरगोबिंदपुर साहिब और उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद अब प्रयागराज हो गया। ठीक है, ये सब कुछ आप लोग जानते ही हैं। रात में भी तिरंगा फहराया जा सकता है, इसके लिए ये कोड चेंज किया गया है, बस जानकारी के रखिए कि अब रात में भी फहराया जा सकता है। नए संसद भवन की छत पर स्थापित अशोक स्तंभ का अनावरण हुआ। पीएम मोदी ने ग्यारह जुलाई 2022 को <coughs> जो नया संसद भवन बना है उस पर अशोक स्तंभ जो लगा है, राष्ट्रीय प्रतीक, उसका अनावरण किया ग्यारह जुलाई 2022 को। कांस्य से ये बना हुआ है, इसका हर हर बात याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। बना अशोक स्तंभ 6.5 मीटर ऊंचा है, ये भी याद रखिएगा। विदित हो कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत संसद भवन का निर्माण किया जा रहा है। इस इमारत का काम इस वर्ष पूरा होने का उम्मीद है। यह इमारत एक त्रिकोण के आकार की होगी। इसके अंदरूनी हिस्सों में तीन राष्ट्रीय प्रतीक मुख्य रूप से होंगे, जिसमें कमल, मोर और बट वृक्ष शामिल है। तो ये आप ये याद रखेंगे कि अशोक स्तंभ का अनावरण किया गया। उस पर सेना में मिलिट्री पुलिस तक सीनियर सीमित रहेंगी महिला अग्निवीर, मिलिट्री पुलिस तक से आगे उनको अभी परमिशन नहीं है आगे बढ़ने का। अभी देख लीजिए, पारसी समुदाय में तीस परसेंट योग्य अविवाहित, एक रिपोर्ट आया है, देश में पारसियों की आबादी को घटने का एक बड़ा कारण इस वर्ग के लोगों की शादी में दिलचस्पी का कमी होना। स्थिति यह है कि कम जन, सबसे कम जनसंख्या वाले इस अल्पसंख्यक समुदाय के करीब तीस प्रतिशत विवाह योग्य वयस्क अविवाहित हैं। अभी आप देख लीजिए विभिन्न समुदायों में प्रजनन दर, फर्टिलिटी रेट जिसको बोलते हैं, तो पारसी में सबसे कम है क्योंकि शादी ये लोग नहीं करते हैं, जीरो पॉइंट एट है, हिंदू में वन पॉइंट नाइन फोर है, दो से कम है। दो होता है तो रिप्लेसमेंट लेवल पे चला जाता है कि एक कपल है, एक कपल मतलब कि दो आदमी हैं, हस्बैंड और वाइफ, तो वो दो बच्चा जब पैदा करेंगे तो replacement level two by two cut के जीरो हो जाएगा, ग्रोथ जीरो हो जाएगा, ग्रोथ नहीं होगा, टू पॉइंट वन रहेगा तब थोड़ा सा बढ़ने का चांस रहेगा, ठीक है। तो ये मुस्लिम में टू पॉइंट थ्री सिक्स है, सबसे ज़्यादा है, ईसाई में वन पॉइंट एट एट है और सिख में वन पॉइंट सिक्स वन है। उसके बाद आ जाइए, लोकसभा सचिवालय में असंसदीय शब्दों का वाक्यों का संकलन किया गया है। इसमें कुछ ऐसे शब्द चुने गए हैं जो आप देख सकते हैं कि ये शब्द अब यूज नहीं किया जा सकता है उसमें। उसके बाद महिला पुरुष श्रम बल सर्वे जो हुआ, इसका जो है अनुपात दिल्ली में अट्ठाईस प्रतिशत है, उड़ीसा गुजरात इसमें बिहार में सेवन पॉइंट वन प्रतिशत है। अगर इसमें पढ़ेंगे तो विधायक, वरिष्ठ अधिकारी एवं प्रबंधक के तौर पर कार्यरत लोगों के बीच महिला पुरुष अनुपात के मामले में मिजोरम महिला पुरुष अनुपात यानी कि महिला ऊपर और पुरुष नीचे, महिला डिवाइडेड बाई पुरुष का अनुपात सत्तर दशमलव नाइन है, ठीक है। यानी कि मिजोरम में ये स्थिति है, हर सौ पुरुष पे सत्तर दशमलव नौ महिलाएं कार्यरत हैं, ठीक है। दूसरे स्थान पर सिक्किम है, हर सौ पुरुष पे अड़तालीस दशमलव नौ है और तीसरे स्थान पर मणिपुर पैंतालीस है। जून दो हज़ार इक्कीस जुलाई दो हज़ार बाईस के आवर्ती श्रम बल सर्वेक्षण के आंकड़ों से जानकारी मिलती है, जो बिहार में seven point eight divided by hundred है, यानी कि लगभग आठ भी मान लेते हैं तो आठ प्रतिशत है, ठीक है, कि आठ प्रतिशत महिलाएं जो हैं वो हर ऑफिस में, एक ऑफिस में अगर सौ लोग हैं तो आठ महिलाएं हैं, ठीक है। अगर वहाँ पे पचास है तो चार है, पच्चीस है तो दो है और दस है तो लगभग एक महिला है। ठीक है, तो इस तरह से ये समीकरण। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून लागू करने में उड़ीसा टॉप है। नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन 2013 में आया था और मतलब फ्लैगशिप स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट का, इसका यूज करने में जो है आपका उड़ीसा टॉप पे है, वहीं उत्तर प्रदेश दूसरे और आंध्र प्रदेश तीसरे स्थान पर, बिहार और झारखंड टॉप टेन में शामिल है। लेकिन क्या है इसकी स्थिति का व्याख्या नहीं किया गया है इसमें। उसके बाद चाहिए एक रिपोर्ट आई है जिसमें मुंबई में रहना खाना पीना महंगा है, दिल्ली दूसरे नंबर पे है। मतलब कि इंडिया में जो सबसे महंगा शहर है वो मुंबई है, सेकंड स्थान पे दिल्ली है, थर्ड स्थान पे चेन्नई, फोर्थ स्थान पे बेंगलोर है। चलिए, राजधानी वित्तीय राजधानी मुंबई प्रवासियों के रहने के लिए दृष्टि से महंगा, सबसे महंगा शहर है, जबकि दिल्ली दूसरे स्थान पर। कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे 2022 के अनुसार, याद रखिएगा, cost of living survey, cost of living survey 2022, इसके अनुसार ये रिपोर्ट निकल के आई है। मुंबई दुनिया भर की सूची में एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर है, वहीं दिल्ली एक सौ पचपनवां और चेन्नई एक सौ सतहत्तरवां, बेंगलुरु एक सौ अठहत्तरवां स्थान पे है, पुणे दो सौ एक और कोलकाता दो सौ तीन तीनवें स्थान पे हैं। तो पूरे दुनिया भर के रैंकिंग की अगर बात करें तो एक सौ सत्ताईसवां स्थान पे मुंबई है और एक सौ पचपनवां स्थान पे दिल्ली है, लेकिन इंडिया की बात करें तो वो पहला स्थान हो जाता है। ठीक है, नहीं समझ में आए तो फिर से रिपीट कर लीजिएगा, बात समझ में आ जाएगी। और वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और सब्सक्राइब तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट अभी सीरीज चला रहे हैं जिसमें आपका कोई भी सवाल नहीं छूते। बी वियना रहने के लिए सबसे बेहतरीन शहर है। दुनिया में इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट जो है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट EIU के अनुसार दुनिया में रहने लायक शहरों की सूची जारी की। इस लिस्ट में ऑस्ट्रिया की राजधानी, तो वियना कहाँ की राजधानी है आप लोगों को पता होना चाहिए, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना को दुनिया में रहने लायक अच्छे शहरों के का तगमा हासिल हुआ। कुल एक सौ तिहत्तर शहरों की सूची बनी, जिसमें राजधानी दिल्ली जो है एक सौ बारहवें स्थान पर और मुंबई एक सौ सत्रहवें स्थान पे है। ठीक है, और <clears throat> पाकिस्तान का वित्तीय राजधानी कराची और बांग्लादेश की राजधानी ढाका दुनिया में सबसे कम रहने योग्य शहरों में रखा गया है। हमारा जो एक सौ तिहत्तर जो देश में रैंकिंग है उसमें दिल्ली का एक सौ बारहवां स्थान है और एक सौ सत्रहवां स्थान है मुंबई का। लेकिन मेरी जो समझ है मुंबई ज़्यादा बेहतर है रहने के भी हिसाब से दिल्ली में, लेकिन ठीक है जो पैरामीटर होता है उस हिसाब से रैंकिंग हम लोग को यही याद रखना है कि दिल्ली एक सौ बारहवां और मुंबई एक सौ सत्रहवां है एक सौ तिहत्तर के लिस्ट में। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट का रिपोर्ट के अनुसार वियना जो ऑस्ट्रिया की राजधानी है वो सबसे बेहतर शहर, लिवेबल शहर है। ठीक है, सेना करेगी चालीस हज़ार, नौसेना इतना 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 भर्ती करेगी, भर्ती करने दीजिए, ये हमारे लिए सवाल का काम नहीं करेगा। पीएम ने किया जन समर्थन पोर्टल का लॉन्च, जन समर्थ पोर्टल लॉन्च किया। ठीक है, <clears throat> इसमें बहुत सारा सवाल नहीं बनता है इसलिए हम उसको टच ज़्यादा नहीं करेंगे। उसके बाद अत्यंत गरीब की श्रेणी में आएगा एक वन सिक्सटी सेवन रुपये रोजाना कमाने वाला, अत्यंत गरीब गरीब की श्रेणी में आएगा, एक्सट्रीमली पुअर। विश्व बैंक के मानक के अनुसार अब 2.15 डॉलर प्रतिदिन यानी कि 168 रुपये कमाने वाला अत्यंत गरीब माना जाएगा, जबकि मौजूदा समय में 1.90 डॉलर यानी कि 147 रुपये रोजाना कमाने वाला अत्यंत गरीब माना जाता है। विश्व बैंक याद रखेंगे, ठीक है, कि टू उसका जो मानक है वो विश्व बैंक के मानक जो हैं वो पहले थे 1.9 dollar per day per person earning जो था उसको मानक माना गया था कि एक्सट्रीम पॉवर्टी है, और अब उसको बढ़ा के 2.15 डॉलर जो है उसको भी माना जाएगा एक्सट्रीम पॉवर्टी माना जाएगा। चलिए अब आ जाइए शिशु मृत्यु दर में सबसे अधिक मध्य प्रदेश में, शिशु मृत्यु दर सबसे अधिक मध्य प्रदेश में है, प्रति 1000 होता है इन्फेंट मोर्टालिटी रेट जिसको बोलते हैं। तो सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो है के रिपोर्ट ने बताया कि भारत में नवजात शिशु मृत्यु दर 28 हो गई है, मतलब कि एवरेज जो है भारत में इन्फेंट, ऐसे लिखते हैं ना इसको, infant mortality rate, number of infant death per thousand birth, ठीक है ना, मतलब 1000 जन्म में वो कितने बच्चे मरते हैं, तो 28 हो गया है इंडिया का एवरेज कि 1000 बच्चे में से 28 बच्चे की देहांत हो जाती है। ग्रामीण भारत में यह 31 है और शहरी में 19 है, शहर में 19 और ग्रामीण में 31 है, तो टोटल एवरेज करके 28 हो जाता है। इस मामले में मध्य प्रदेश ने 3 अंकों का सुधार किया है, बावजूद इसके इस राज्य इस मामले में देश भर में टॉप है। मध्य प्रदेश में 1000 जीवित शिशु माँ के कोख में पैदा होते हैं, उनमें से 43 बच्चे असमय दम तोड़ देते हैं। और ये जो स्थिति है बिहार में वो 27 है, यानी कि हम नेशनल एवरेज 28 से नीचे हैं। तो ये हमारे लिए, हालांकि झारखंड हमसे बेहतर है, उत्तराखंड हमसे और ज़्यादा बेहतर है, लेकिन फिर भी हम बेहतर पोजीशन में हैं एटलीस्ट उसको क्या बोलते हैं कि नेशनल एवरेज से नीचे हैं। और सरकार की जो लगातार स्कीमें हैं, जो जननी सुरक्षा योजना हो, चाहे और भी बहुत सारी मातृत्व शिशु से संबंधित भी जो भी योजनाएं हैं, वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को और इम्प्रूव करेगी। तो ये एक अच्छी बात है कि बिहार का पोजीशन 27 पे है। चलिए उसके बाद बंगाल के विश्वविद्यालय की कुल कुलाधिपति मुख्यमंत्री होंगी। पश्चिम बंगाल के विधानसभा में 13 जून 2022 को एक अहम विधेयक पारित किया गया, जिसके तहत राज्यपाल के स्थान पर मुख्यमंत्री को सभी राज्य संचालित विश्वविद्यालयों में कुलाधिपति बनाने का प्रस्ताव की मंजूरी मिल गई। इस विधेयक के पक्ष में एक सौ बिरासी वोट पड़े। अब ये यहाँ पे पश्चिम बंगाल में तो सवाल पूछेगा कि किस राज्य में मुख्यमंत्री जो होंगे वो राज्यपाल की जगह पे चांसलर होंगे, कुलाधिपति होंगे यूनिवर्सिटीज के, तो वेस्ट बंगाल है। उसके बाद पोप ने भारत में देव सहायम से को संघ संत घोषित किया। 18वीं सदी के ईसाई धर्म के धर्म अपनाने वाले हिंदू, 18वीं सदी में ईसाई धर्म अपनाने वाले हिंदू देव सहायम पिल्लई को उनके जन्म के 300 वर्ष बाद संत की उपाधि मिली है। ठीक है ना, देव सहायम पिल्लई को 300 वर्ष बाद संत की उपाधि। वेटिकन में 15 मई 2022 को पोप फ्रांसिस ने उन्हें मरणोपरांत यह उपाधि प्रदान की है। देव सहायम पहले भारतीय आम आदमी है जिन्हें पोप ने संत घोषित किया है। ठीक है, तो ये एक आ, आ, मतलब याद करने और समझने वाली, आ, समझने का तो नहीं बोलेंगे, इसमें बहुत कुछ नहीं है, लेकिन ये आ, नाम पूछा जा सकता है, इसलिए इस पे ध्यान देंगे। उसके बाद आ जाता है कि सभी सरकारी योजनाओं में फोर्टिफाइड चावल देगा केंद्र। तो कुपोषण की समस्या निपटने के लिए सरकार ने बड़ी पहल की है। सरकार ने मिड डे मील और सरकारी राशन की दुकानों सहित सभी सरकारी योजनाओं में फोर्टिफाइड चावल वितरित करने का फैसला किया है। फोर्टिफाइड चावल क्या होता है, उसमें कि उसमें जो है कि विटामिन्स और मिनरल्स का कंटेंट बढ़ाया जाता है, स्पेशल ट्रीटमेंट करके उसको फोर्टिफाइड बोलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में 7 अप्रैल 2022 को इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। इस योजना पर लगभग 2700 करोड़ एक्स्ट्रा खर्च होगा। तो इम्पोर्टेंट ये है कि अब जो होगा वो फोर्टिफाइड चावल, दाल या जो भी चीज़ें, जो भी अनाज दिए जा रहे हैं, चाहे वो राशन की दुकान से हो चाहे वो मिड डे मील में हो, वो दिए जाएंगे। उसके बाद जल प्रबंधन जल प्रबंधन में यूपी बना सर्वश्रेष्ठ राज्य। राष्ट्रीय जल पुरस्कार के सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में यूपी को पहला पुरस्कार मिला है। राज्य और तमिलनाडु राज्य राजस्थान और तमिलनाडु क्रमशः दूसरे स्थान और तीसरे स्थान पर हासिल किया है। तो ये क्या है, राष्ट्रीय जल पुरस्कार में, ठीक है, यूपी को पहला पुरस्कार मिला है। उसके बाद आ जाइए इंटरनेशनल, यहाँ से शुरू होता है। तो इंटरनेशनल में हम लोग क्यूएस रैंकिंग एशिया के टॉप विश्वविद्यालय की बात करेंगे, मिस्र के टॉप ट्वेंटी सीओपी, एक्चुअली कॉप ऐसे लिख दिया है तो कुछ और लग रहा है, सीओपी है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, जलवायु सम्मेलन जो हुआ था मिस्र में, इजिप्ट में अभी कुछ दिन पहले, उसकी बात करेंगे। तो अभी नेशनल को ख़त्म करते हैं, फिर इंटरनेशनल के लिए अलग से वीडियो बनाते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरनेशनल में। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और शेयर करके उसमें डिस्कशन कीजिए। और जो लोग नए हैं प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिए। मिलिए नेक्स्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।